नमस्कार दोस्तों केके न्यू जिंदी में आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से नमस्कार दोस्तों गली के कुट्टों को रोज खाना खिलाती थी महिला फिर एक दिन कुट्टे ने ऐसे चुकाया अपना एहसान मद्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से चौकाने वाली खबर सामने आई है जहां एक कुट्टे ने महिला की इज़त बचाई है बताया जा रहा है कि महिला गली में बैठने वाले कुट्टों को रोज रोटी खिलाती थी जहां एक दिन कुट्टे ने महिला की इज़त बचा कर अपना फर ज़रा किया है सुत्रों से मिली जानकारी के नुसार मामला भोपाल के छोला इलाके का है जहां एक महिला दो पहर में अपने कमरे में आराम कर रही थी तो मौका पाकर एक यूवक उसके घर में गुज़ गया और महिला के साथ छेड़ चाड़ करने लगा जब महिला के साथ आरोपी जबरजस्ती करने लगा तो कुत्ता आरोपी पर तूट पड़ा और बताया जा रहा है क्यों कुत्तों ने आरोपी पर छलांक लगाते हुए उसे महिला से दूर कर दिया हालाकि इस दौरान आरोपी कुट्टे पर चाकु से वार करने की कोसिस करने लगा पर कुट्टा पीछे नहीं हटा और आरोपी को काट लिया जहां आरोपी ने कुट्टे के एक पैर को लहुलुवान कर दिया जिसके बाद महिला चिलाने लगी और आरोपी वहां से भाग गया जिसके बाद महिला की इजद बच गई इसके बाद महिला थाने पहुँची और आरोपी के खिलाफ मामला दर्च करवा दिया गया और जहां सुरू भी हो गई वहीं मामले की जनकारी देते हुए थाना दिकारियों ने बताया कि महिला और उनके पती पास के ही ये कालूनी में रहते हैं जहां महिला ने पती के साथ थाने पहुँचकर आरोपी के खिलाफ मामला दर्च कराया है जहां पुलिस ने आरोपी सुनिल को गिरफतार कर लिया है वही महिला का कहना है कि उनकी इज़त कुट्य की वज़े से बची है जहां वो उसके पैर का इलाज भी करवा रही है तो दोस्तों आपकी इस खबर के बारे में क्या रहा है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें चुरूर बता हूँ